देखिए, एक बार की बात है, पाब्लो पिकासो काफ़ी पॉपुलर थे उस समय और उनका काम तो बेहतरीन था ही, लेकिन वो कुछ अपने स्टेटमेंट्स की वजह से भी पॉपुलर थे। तो एक बार वो पेरिस की एक स्ट्रीट से जा रहे थे तो एक लेडी जो उनकी फ़ैन थी उसने पहचान लिया पाब्लो पिकासो को। तो उसने, हे पाब्लो पाब्लो, वो दौड़ती दौड़ती आई उसके पीछे। तो पाब्लो ने मुड़कर देखा तो वो उसके पीछे जैसे ही आई तो उसने बोला कि hey I am your big fan, will you make a sketch for me? वो पाब्लो से अपना एक पोर्ट्रेट बनवाना चाहती थी। तो पाब्लो ने कहा why not my lady, I can do that for you. उसने पाब्लो को अपना एक नैपकिन दिया, पाब्लो ने अपना पेन निकाला और उसको जो है पाँच मिनट में स्केच बनाकर उसको दे दिया। तो लेडी ने बोला कि thank you so much, do I have to pay anything for that? तो पिकासो ने बोला कि यस, वन मिलियन फ्रैंक्स। उसने बोला one million francs, are you kidding me, you just made it in five minutes. तो पाब्लो पिकासो ने ये बोला कि it took me forty years to make this in five minutes. देखिए, मेरे पास में सबसे ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन जो आए हैं, चाहे वो मेरे फॉलोअर्स हों या नॉन फॉलोअर्स हों, उन्होंने मुझसे ये पूछा है कि आप किस तरह का Medium यूज़ करते हैं, आप क्या, कौन सा पेपर यूज़ करते हैं, कौन सा पेन आप यूज़ करते हैं, आप डिजिटल आर्ट करते हैं या आप हाथ से बनाते हैं। तो इस एपिसोड में we gonna talk about different mediums और उसके बाद में मैं आपको एक अपनी तरफ से एक अलग से एक टिप भी दूंगा that might just help you to improve your art. तो देखिए, ये मेरे पास में कुछ पेन हैं, इसमें ये अलग-अलग तरह के पेन हैं और इसमें हमें एक चीज़ में ध्यान में रखना है कि स्क्रिबल आर्ट, अगर जो आप फ्री फ्लो स्क्रिबल आर्ट की बात करते हैं तो आपकी जो, जो, जो आपके पेन है या पेंसिल जो आप यूज़ कर रहे हैं वो फ्री फ्लो होना चाहिए, उसमें कहीं पे ऐसे अटक के नहीं चलना चाहिए। और आप जो पेपर भी यूज़ करते हैं वो कोई टेक्सचर वाला पेपर नहीं होना चाहिए, वो एकदम स्मूथ पेपर होना चाहिए अगर हम फ्री फ्लो स्क्रिबलिंग की बात कर रहे हैं। अ, तो आप Medium लेने के लिए देखिए, ये इसमें मेरे पास सबसे पहले जो पेन जिसके बारे में बात करूंगा ये आर्ट लाइन सिस्टम के पेन हैं। ये अलग-अलग थिकनेसेस की इनकी निब है और इसमें आप अगर मार्केट में जाएंगे तो आपको बहुत डिफरेंट तरह की निब्स आपको मिल जाएंगी और वो उन निब्स को लेकर आप वो you can you can try them. उसके बाद में मेरे पास में एक ये यूनिबॉल एयर है जो कि बहुत ही स्मूथ है बट थोड़ा थिक है। This I use it where there is a lot of black area और if I am making a big, if I am if I am sketching a big canvas, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ। फिर ये uh, एक मेरे पास में कुछ मार्कर्स हैं, ये मार्कर्स भी आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आपके पास में बहुत ही कोई बड़ा एरिया है जिसको आप स्क्रिबल करना चाहते हैं। एंड then pencil, आप पेंसिल को यूज़ कर सकते हैं। देखिए, पेंसिल भी जो है एक ऐसा Medium है जिसको आप बहुत ही ईजीली यूज़ कर सकते हैं। uh, पेंसिल को यूज़ करने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब आप पेंसिल को शार्प करते हैं तो उसके बाद में आप उसको थोड़ा सा यूज़ कर लीजिए before you start scribbling, because उस टाइम पे वो थोड़ा सा अटकती है। तो जब आप उसको थोड़ा सा, थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे, थोड़ा सा चला लेंगे, then you can start doing it. इसके अलावा एक पेन जो है ये, ये मेरे पास में एक रेनॉल्ड का पेन है, ये बड़ा ही पॉपुलर है, मार्केट में ऑलमोस्ट सब जगह मिल जाता है। तो ये पेन भी आप यूज़ कर सकते हैं स्क्रिबलिंग के लिए, ये बहुत ही अच्छा मीडियम है और एक स्मूथ सा सरफेस लीजिए और आप स्क्रिबलिंग स्टार्ट कर दीजिए। देखिए, स्क्रिबलिंग में एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आपको आ, क्यों थिक और थिन पेन की ज़रूरत है, या अगर आप रेनॉल्ड का पेन यूज़ करते हैं तो कुछ एक ऐसी जगह पे आपको कहीं पे आपको बहुत प्रेशर आपको दबा के देना पड़ता है और कहीं पे आपको लूज प्रेशर देना पड़ता है। वो डिपेंड करता है कि आप उस आर्ट में उस टाइम पर आप क्या चाहते हैं। अगर आप उस आर्ट में कहीं पे कोई एरिया ऐसा है जहाँ पे बहुत डार्क है या, आ, आ, या आ, उस एरिया में काफ़ी ज़्यादा आपको स्क्रिबल करना है, then you can give more pressure. और जहाँ पर आपको बहुत ही लाइट शेड देना है वहाँ पे आप जो है बहुत ही लाइटली जो है लाइट हैंड से आप स्क्रिबल कर सकते हैं। इन पेन्स के अलावा आप, आप देखिए डिजिटल पेन भी यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में बहुत तरह के डिजिटल पेन अवेलेबल हैं, फ़ोन पर भी पेन आ जाते हैं, I have never use them. Tab पर भी पेन है और आपके लैपटॉप पर भी पेन है। So because my program is not sponsored, so I can not talk about which pen I can recommend, but there are lot of pens available in the market, digital pen available in, available in the market, और आप उसमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो वो आई थिंक इसके uh, इस नेक्स्ट एपिसोड में what we gonna do is basically we are also going to participate in drawing something, और मैं आप लोगों के सामने कुछ ड्रॉ करूंगा और स्क्रिबलिंग हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट एपिसोड से। बट इस एपिसोड में भी I just wanted to talk about these different mediums. देखिए, आई होप कि मेरा ये एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा और uh, मैं आपको अगले एपिसोड में बहुत जल्दी मिलूंगा। Thank you for staying with me. Okay, bye bye.